आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।
सच्चाई है कि वहाँ पे शिवलिंग थी, लेकिन सच्चाई कहाँ ले जाओगे आप? ये हिंदुस्तान की सच्चाई है और सच्चाई एक दिन वो सामने आ ही जाती है। वहाँ तो मंदिर बनना ही तय है, आज बने या कल बने।
हाँ जी।
सरकार जब सख्त होगी ना तो ये मेवात फेवात कुछ समझ में नहीं आएगा कहाँ निकल गए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं saugandh tv और मैं हूं आपके साथ राधिका शर्मा। अगर बात की जाए Gyanvapi मुद्दे की तो इस टाइम से काफ़ी दिनों से वो सुर्खियों में है। सर्वे भी चल रहा है, सर्वे में क्या कुछ निकल के आया है ये तो बात की बात है, लेकिन इसी पे अब bageshwar dham के Dhirendra Shastri का बयान आ रहा है कि निकलेगी तो वहाँ शिवलिंग ही और बनेगा तो वहाँ मंदिर ही। तो आइए इस विषय में जनता से चर्चा कर लेते हैं, क्या कुछ कहना है जनता का कि क्या वहाँ वाकई में शिवलिंग ही निकलेगी और मंदिर ही बनेगा, क्या कहना चाहेंगे?
बिल्कुल शिवलिंग थी वहाँ पे। लोग जैसे कहते हैं, जैसे हम लोगों का सुनते हैं, हमारे बुजुर्ग लोग कहते हैं, तो ये बात सच्चाई है कि वहाँ पे शिवलिंग थी और उसका दुरुपयोग पहले जिनकी सरकारें रही हैं उन्होंने मंदिर गिरवा करके और जो उसको दब्बा करके और वहाँ पे ये सब बनवा दिया।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
लेकिन सच्चाई कहाँ ले जाओगे आप?
हाँ जी,
ये हिंदुस्तान की सच्चाई है और सच्चाई एक दिन वो सामने आ ही जाती है और वो सच्चाई शायद है कि वो सामने आ चुकी है और वहाँ तो मंदिर बनना ही तय है, आज बने या कल बने, लेकिन वहाँ मंदिर बनेगा ही।
हाँ जी, हाँ हाँ जी, हाँ। तो जिस तरह से Dhirendra Shastri हिंदुत्व की बात करते हैं, उसी तरह से अब इसकी बात कर रहे हैं, तो उनके बोलने के बाद कितना इस बात को माना जाएगा?
नहीं, उनके बोलने का पूरा शायद है कि मुझे अनुमान है कि हंड्रेड परसेंट माना जाएगा। और उन्होंने जहाँ जहाँ जो बोला है शायद है कि वो जो है, और यहाँ से मतलब जो है लंदन तक वो गए हैं, वहाँ भी उनकी जय जयकार हुई है, ठीक है, और यहाँ भी जय जयकार है।
हाँ जी, हाँ जी।
और जो वो कह रहे हैं तो वो सच्चाई शायद सामने बहुत जल्दी ही परिणाम आएगा इसका।
क्या लगता है कब तक इसका परिणाम आ जाएगा, कब तक ये पता चल जाएगा कि ये वहाँ पे मंदिर ही बनेगा?
तो ये तो खैर ये ये तो खैर ये काफ़ी लंबी लड़ाई है।
हाँ जी,
जैसे कि हमारे अयोध्या का मंदिर जो है, का मंदिर की लड़ाई जो है चलती रही, तो उसको आज सफल बनाया गया, अब सफल हुआ है, ठीक है।
अयोध्या की लड़ी। हाँ जी, हाँ जी, हाँ,
वहाँ कार भी चल रहा है और मंदिर का निर्माण भी हो गया, सब कुछ कार चल रहे हैं।
हाँ,
ऐसे ही इसमें भी अड़चने बहुत सी आएंगी कानूनी, ठीक है, बहुत सी अड़चने आने के बाद ये रास्ता जब साफ हो जाएगा तो वहाँ मंदिर बनेगा।
हाँ, हाँ। क्या लगता है जब ये अगर वहाँ मंदिर वाली बात आएगी तो जैसे जितने आराम से बिना किसी दंगों के, जैसे अयोध्या में मंदिर बना है, क्या वैसे यहाँ पे भी बन जाएगा? कुछ दंगे वगैरह कुछ नहीं होंगे?
खैर दंग, दंगा तो हिंदुस्तान की जनता बिल्कुल भूल चुकी है कि अगर दंगा, ये हमारे बाबा योगी जी ने जो दंगा पे एक अपना जो योगदान दिया है, वहाँ पे जो भी एक कानून बनाया है, ये जनता, गरीब जनता के लिए तो बहुत ही बेहतर है।
क्या बात कर रहे हैं सर, दंगे तो बहुत हो रहे हैं। हाँ जी, हाँ जी, जी,
उन्होंने ऐसा कर दिया है कि एक बार जो उस कानून में फंस जाएगा वो दोबारा उस चक्कर में नहीं पड़ेगा।
जी,
तो मेरे ख्याल से तो आज यूपी के दंगे सारे बंद हैं, मुझे तो नहीं दिखता है कि अब कहीं दंगे होते हैं।
हाँ। अभी तो मेवात में दंगे चल रहे
मेवात में चल रहे हैं तो उनको भी वही सज़ा मिलेगी, उनके लिए भी कानून जो है बनेगा कुछ ना कुछ।
हैं। हाँ। हम्म।
सरकार जब सख्त होगी ना तो ये मेवात फेवात कुछ समझ में नहीं आएगा कहाँ निकल गए।
बात की जाए Gyanvapi की तो उस पे कई ऐसे पार्टी के विपक्ष के ऐसे नेता हैं जिन्होंने बोला है कि अगर आप वहाँ पे मन, म, मस्जिद में मंदिर खोजने जाओगे तो हो सकता है वहाँ पे बौद्ध धर्म निकले, उसके कुछ अवशेष निकले। अगर बौद्ध धर्म के अवशेष निकलते हैं तो क्या वहाँ पे मठ बनेगा?
बिल्कुल बनना चाहिए। अगर जो साबुत जो निकलता है वही होना चाहिए।
जो सबूत निकलता है वही होना चाहिए।
अगर इनका मस्जिद का ही सब कुछ निकलता, हमारा कुछ नहीं निकलता, तो उनकी मस्जिद जायज़ है।
हाँ, हाँ,
अगर हमारा कुछ निकलता है उसमें शंकर जी का, तो उनको भी ऐतराज़ नहीं होना चाहिए।
हाँ, हाँ,
बौद्ध धर्म का अगर निकलता है तो किसी को ऐतराज़ नहीं करना चाहिए।
जी, हाँ,
जो सच्चाई है उसी पे सबको अमल करना चाहिए।
जो सच्चाई है उसी पे अमल करना चाहिए।
बिल्कुल सही बात है, भाई ने जो बोला है बिल्कुल सही बात है कि जो परिणाम बिल्कुल सामने साक्षात नज़र आ रहे हैं, तो सरकार को और सबको यही ध्यान देना चाहिए कि ये सबूत निकल रहे हैं तो सच्चाई है।
हाँ जी, ये सबूत निकल रहा है तो सच्चाई।
अगर सबूत निकलता है, शिवलिंग अगर वहाँ निकल रही है तो सच्चाई है,
हम्म,
हंड्रेड परसेंट सच्चाई है।
हाँ,
अब ये तो है नहीं कि वहाँ कोई हिंदू गया होगा तो वहाँ मतलब शिवलिंग गाड़ दी होगी और जो उसके बाद ये सब हुआ होगा, तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि मंदिर में कोई आके जो है कि मस्जिद की कोई चीज़ रख जाए, तो ऐसा तो नहीं हो सकता।
हाँ, हम्म, हाँ, हाँ,
तो कोई हिंदू तो गाड़ने नहीं गया।
हम्म।
ये तो पुरानी चीज़ें हैं, पुराने जब पुराण में निकली हैं, उन्होंने खुदाई की है, देखा है, तो सच्चाई वहाँ पे निकल आई।
तो क्या लगता है जब Dhirendra Shastri जी ने इतनी बड़ी बात कही है कि वहाँ शिवलिंग ही निकलेगा और वहाँ मंदिर ही बनेगा, तो क्या उन्होंने ये जैसे अर्जियां वो निकालते हैं लोगों की उस तरह से निकाल के देखा होगा या बिना परखे ऐसे ही बोला होगा?
हाँ, तो नहीं नहीं, बगैर परखे तो नहीं बोला होगा। उन्होंने जैसे लोगों की अर्जियाँ निकालते हैं उसी तरीके से वहाँ वहाँ की भी अर्जी निकाली होगी, तो अर्जी जो निकली होगी उन्होंने वही बयान दिया है कि वहाँ वही बयान दिया है कि वहाँ शिवलिंग थी और मंदिर बनेगा।
हाँ, जो अर्जी निकली होगी वही बयान दिया होगा।
तो पहली चीज़ तो हमारे श्री बजरंग बली के जो है पूरा उन पे हाथ है, कृपा है, ठीक है, और उनके मुख से निकली हुई बात बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही होती है।
शिवलिंग थी और मंदिर बनेगा। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हम्म, हाँ,
मैं तो खैर अभी तक नहीं पहुंच पाया और मैं कोशिश कर रहा हूं कि मैं भी उनके दरबार में एक बार जाऊं, देख के आऊं, मिल के आऊं, ठीक है।
हाँ,
बाकी हम दिल से उन्हें बहुत ही मतलब जो है चाहते हैं, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, दिल से बहुत चाहते हैं, मतलब सब यहाँ पे Dhirendra Shastri के चाहने वाले हैं। तो Dhirendra Shastri के जब आप चाहने वाले तो बहुत जल्दी Dhirendra Shastri शादी भी करने वाले हैं। उन्होंने अभी अभी बोला है कि बहुत जल्दी मैं शादी करूँ।
हाँ, तो शादी करना जायज़ है भाई। आज के समय में कौन नहीं तो बहुत खुशी होगी।
कितनी खुशी होगी अगर वो शादी बहुत
अगर वो नहीं भी बुलाएंगे तो हम लोग जाएंगे यहाँ से उनके शादी में।
नहीं बोल। जी जी जी, तो अगर Bageshwar Dham के Dhirendra Shastri ने ये कह दिया है कि वहाँ पे शिवलिंग के अवशेष मिलेंगे और वहाँ मंदिर ही बनेगा, तो जनता कहती है कि वहाँ मंदिर ही बनेगा।
जी।
बिना किसी तथ्य के वो ऐसा नहीं कह सकते हैं। इन्हीं सब खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए saugandh tv. कैमरामैन अंकित के साथ राधिका शर्मा, धन्यवाद।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।